हमारी सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा है। ग्रेवी का टेक्सचर देखिए, वो कितना अच्छा है। पनीर हमारे बिल्कुल सॉफ्ट है। फ्रेंड्स, इसमें मैंने लिए हैं 500 ग्राम पनीर 250 ग्राम मटर। इसकी ग्रेवी बनाने के लिए मैंने लिए चार प्याज, पाँच टमाटर, कुछ कलियाँ लहसुन की और थोड़ा सा टुकड़ा अदरक का। इसमें मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जिसमें मैंने लिए दो तेज पत्ते, चार सूखी लाल मिर्च और पाँच लिए लौंग और थोड़ा सा टुकड़ा दालचीनी का, तीन हरी इलायची, एक बड़ी इलायची और एक स्टार और कुछ दाने मैंने लिए काली मिर्च के। तो फ्रेंड सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपने मटर को उबालना, उबलना रख देते हैं। तो इसमें पानी लिया, पानी में हमने मटर डाली और इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देते हैं ताकि हमारी मटरों का कलर ख़राब ना हो, वो ग्रीन के ग्रीन रहे। और इनको हम दो या दो से तीन मिनट उबाल लेते हैं ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। हम पहले लेंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे एक करछी तेल या रिफाइंड जिसमें आप बनाना चाहें। तो फ्रेंड्स, हमारा ऑयल गर्म हो गया है, तो अब हम इसमें डालेंगे पनीर और इसको फ्राई करेंगे। बस। तो फ्रेंड्स, पनीर हमारे फ्राई हो गए हैं। अब हम इनको है ना गुनगुने पानी में डाल देते हैं ताकि पनीर सॉफ्ट रहे। तो फ्रेंड्स, हम वही कढ़ाई लेते हैं, उसके अंदर थोड़ा सा रिफाइंड डालते हैं। तो फ्रेंड्स, ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें सबसे पहले अपने जो हमने खड़े मसाले लिए थे वो डाल देते हैं, उनको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इसमें मैंने जो हरी इलायची ली है उनका मुंह आगे से खोल दिया है ताकि उनका फ्लेवर हमारी सब्जी में बहुत अच्छा आए। और अब इस स्टेज पे हम जो हमने रफली प्याज को रफली चॉप कर दिया था वो डाल देंगे। डालो। अब जो हमने अदरक और लहसुन ये सब हल्का हल्का छोटा छोटा काट लिया था उसको भी डाल देते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं टमाटर। और इनको अच्छे से भून लेंगे। हम इसमें हाफ टेबल स्पून नमक ऐड कर देते हैं ताकि हमारे टमाटर जो है वो जल्दी गल जाए।
अब इसका ढक्कन लगा के हम तीन मिनट के लिए इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो इसको पकते हुए तीन मिनट हो गए। अब हम इसे खोल के देखते हैं। यस, ये सब भुन गए हैं और ये देखो हमारे टमाटर की स्किन भी उतरनी शुरू हो गई है। इसका मतलब हमारे टमाटर भी अच्छे से भुन गए हैं। अब हम गैस को कर देते हैं ऑफ और इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देते हैं। हमारी कढ़ाई गर्म हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा रिफाइंड। तो सबसे पहले हम डालेंगे इसमें जीरा। कहाँ गया हमारा जीरा? तिड़कने लगेगा। अब इसमें हम डाल देते हैं तेज पत्ता। तो पहले सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच देगी मिर्च, हाफ चम्मच हल्दी, इसमें मैं डालूँगी डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर और इनको हम अच्छे से मिला लेंगे। अब फ्रेंड्स, हमने जो प्याज और टमाटर का पेस्ट बनाया था वो डाल देते हैं। अब इसको हम कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे और उसमें मेरा जो थोड़ा थोड़ा सा मसाला बचा था उसमें मैंने हल्का सा पानी डाला और इसमें ऐड कर देंगे। और इसे कंटिन्यूसली चलाएंगे। एक चम्मच नमक, इसका ढक्कन लगा के रख देंगे दो से तीन मिनट, जब तक हमारा मसाला ऑयल ना छोड़ दे। इसमें हम ऐड कर देते हैं थोड़ा सा जीरा पाउडर और स्वाद को इन्हेंस करने के लिए थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर। जो हमारी लाल मिर्ची थी उनको भी डाल देते हैं और इसको मिक्स कर देते हैं। तो अब हम इसे खोल के देख लेते हैं। यस, ये हमारा मसाला तैयार हो गया है। अब हम इसको चलाते हुए बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको एक एक मिनट और पका लेते हैं।
अब हम इसमें डालते हैं मटर। मटर को हमने पहले बॉईल कर लिया था। ये देखिए फ्रेंड्स, ये ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल हमारी मटर का कलर चेंज नहीं हुआ है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब इसमें डाल के हम मिक्स कर लेते हैं। पनीर देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल सॉफ्ट है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं, क्योंकि हमारी सब्ज़ी जो है ना बहुत बस पानी ऐड कर देते हैं, वहाँ तक वो कर लेना। अब इसमें मैं एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड कर देती हूँ, जिसको मैंने हाथों से क्रश कर लिया है। अब हम इसका ढक्कन लगा के इसको दो मिनट के लिए और पकने देंगे, ताकि हमारी मटर और हमारे पनीर के अंदर अच्छे से मसाले चले जाएं। तो फ्रेंड्स, हमारी सब्जी को पकते हुए हो गए पाँच मिनट। अब हम इसे खोल के देख लेते हैं। यस, हमारी सब्जी बन गई है। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं। दूध की मलाई डाल रही हूँ। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम गार्निशिंग के लिए इसमें डालेंगे, मैंने पतले पतले अदरक के पीस काटे हैं, हरी मिर्च काटी है, और धनिया। अब हमारी सब्जी सर्विंग के लिए बिल्कुल तैयार।
क्रीमी बनी है और सब्ज़ी का टेक्सचर देखिए कितना अच्छा है। और स्मेल, वाह, स्मेल तो बस बहुत बढ़िया आ रही है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं फिर नई किसी रेसिपी के साथ। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, thank you and take care.